Hello everyone, welcome to exam forum academy. Exam forum academy के आज इस वीडियो में हम देखेंगे 12 अप्रैल 2019 से Current Affairs के क्वेश्चन, और इस वीडियो का जो पीडीएफ फाइल है आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप वहां से डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। आज का पहला क्वेश्चन है, हाल ही में इजराइल के नए प्रधानमंत्री कौन बने हैं? तो नए नए क्या ये दोबारा फिर से इलेक्ट हुए हैं, तो इनका नाम है बेंजामिन नेतन्याहू, यानी कि इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो है बी। इसके अलावा यहाँ से दो क्वेश्चन और आपको याद रखना, जो बेंजामिन नेतन्याहू हैं इनकी पार्टी का जो नाम है उसका नाम है लिकुड पार्टी, क्योंकि इससे मिलता जुलता एक क्वेश्चन आ चुका है। दिसंबर 2018 में बांग्लादेश में चुनाव हुए थे जिसमें शेख हसीना की पार्टी की विजय हुई थी। क्वेश्चन ये पूछा गया था कि बांग्लादेश की जो प्रधानमंत्री शेख हसीना जीती हैं उनकी पार्टी का क्या नाम है, तो उनकी पार्टी का नाम था आवामी लीग। तो यहाँ से भी क्वेश्चन बन सकता है, तो आपको याद रखना है कि इजराइल के जो प्रधानमंत्री हैं बेंजामिन नेतन्याहू, इनकी पार्टी का नाम है लिकुड पार्टी, और इनके विरोध में यानी कि जो अपोजिशन कैंडिडेट थे जिनका नाम है बेनी गेंट्स, इनकी पार्टी का नाम है ब्लू एंड व्हाइट पार्टी, जो कि चुनाव हार गए हैं। इसके अलावा दो क्वेश्चन इजराइल से और पूछे जाते हैं। पहला क्वेश्चन, इजराइल की पार्लियामेंट यानी कि संसद का क्या नाम, तो इसका नाम है किनसेट, और यहाँ की जो इंटेलिजेंसी एजेंसी है, इंटेलिजेंसी एजेंसी है, इसका नाम है मोसाद। और जो इजराइल देश है ये मिडिल ईस्ट का देश है, इसकी राजधानी जेरूसलेम है, यहाँ जो भाषा बोली जाती है उसका नाम हिब्रू है, और यहाँ की जो मुद्रा उसका नाम न्यू सकेल है। और एक क्वेश्चन और आपको याद रखना है, इजराइल से एक संस्था है जिसका नाम है यूनेस्को। तो यूनेस्को जो संस्था है इससे इजराइल ने अपनी सदस्यता को त्याग दिया है। तो ये इतने क्वेश्चन आपको यहाँ से याद रखने हैं। अगला हम देख लेते हैं कि अभी अभी रिसेंट में जो नए किसी देश के प्रधानमंत्री या राष्ट्रपति बने हैं, तो अल्जीरिया देश के अभी अभी नए राष्ट्रपति बने हैं जिनका नाम है अब्देल कदार बेसला, और स्लोवाकिया देश की पहली महिला जो राष्ट्रपति बनी इनका नाम है जुजाना कैपुतोवा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर दो। क्वेश्चन नंबर दो ये है कि हाल ही में आंध्र प्रदेश उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो जो आंध्र प्रदेश का उच्च न्यायालय है ये अमरावती शहर में स्थित है और ये भारत का 25वां हाई कोर्ट है। ये बना है 1 जनवरी 2019 को। इसके जो पहले मुख्य न्यायाधीश थे उनका नाम था जस्टिस सी प्रवीण कुमार। अब जो नए बने हैं उनका नाम है न्यायमूर्ति विक्रम नाथ, यानी कि इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो है बी। आंध्र प्रदेश का जो पहले मुख्य हाई कोर्ट था वो था हैदराबाद में। अब जो हैदराबाद है वो हो गया है तेलंगाना राज्य का हाई कोर्ट, इसलिए आंध्र प्रदेश ने अपना नया हाई कोर्ट बनाया है अमरावती शहर में, जो कि है भारत का 25वां हाई कोर्ट। इसके अलावा तीन हाई कोर्ट के और न्यायाधीश का आपको नाम याद रखना, बॉम्बे हाई कोर्ट के जो अभी अभी बने प्रदीप नंद्राजोग, और कलकत्ता के हाई कोर्ट जो कि जिनका नाम है टीबी राधाकृष्णन, और मद्रास हाई कोर्ट के, क्योंकि मद्रास हाई कोर्ट जो है इस समय बहुत ज़्यादा न्यूज में है, क्योंकि एक ऐप है जिसका नाम है टिकटॉक ऐप। तो टिकटॉक ऐप जो है मद्रास हाई कोर्ट ने बैन करने के आदेश दिए हैं, इसलिए आपको ये याद रखना है। इसके अलावा भारत के जो मुख्य न्यायाधीश यानी कि चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया जो हैं उनका नाम है न्यायमूर्ति रंजन गोगोई और ये छियालीसवें नंबर के हैं और भारत के असम राज्य से हैं। तो इतने क्वेश्चन आपको यहाँ से याद रखने हैं। इसके अलावा आंध्र प्रदेश जो राज्य है इसकी राजधानी है अमरावती और अमरावती जो शहर है कृष्णा नदी के किनारे स्थित है। और एक क्वेश्चन और, आंध्र प्रदेश के जो मुख्यमंत्री हैं उनका नाम है चंद्रबाबू नायडू और चंद्रबाबू नायडू की जो पार्टी है उसका नाम है टीडीपी, तेलुगु देशम पार्टी। और आंध्र प्रदेश में इस समय चल रहे हैं असेंबली इलेक्शन यानी कि विधानसभा के चुनाव। आंध्र प्रदेश के अलावा तीन और राज्यों में असेंबली के चुनाव हैं लोकसभा चुनाव के साथ साथ। कौन कौन से? आंध्र प्रदेश एक, अरुणाचल प्रदेश दो, सिक्किम तीन और उड़ीसा चार। इन चार राज्यों में लोकसभा चुनाव के साथ साथ विधानसभा के भी चुनाव हो रहे हैं। आंध्र प्रदेश के जो राज्यपाल हैं उनका नाम ई एस एल नरसिम्हन, जो कि आंध्र प्रदेश के साथ साथ तेलंगाना राज्य के भी राज्यपाल हैं। एक क्वेश्चन और आपको आंध्र प्रदेश से याद रखना है, जो भारतीय रेलवे का 18वां जोन बना जिसका नाम है साउथ कोस्ट रेलवे जोन, जिसको हिंदी में बोला जाता है दक्षिण तटीय रेलवे, ये बना है भारत के आंध्र प्रदेश राज्य में। आंध्र प्रदेश में कहाँ पे अगर क्वेश्चन पूछा जाए कि सा, जो साउथ कोस्ट रेलवे जोन है इसका मुख्यालय कहाँ है, तो इसका मुख्यालय आंध्र प्रदेश के शहर विशाखापट्टनम में। तो इतने क्वेश्चन यहाँ से बन सकते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर तीन, हाल ही में किस विश्वविद्यालय के वैज्ञानिकों ने पदार्थ की नई अवस्था की खोज की है? तो आप जानते होंगे कि तीन अवस्थाएं होती हैं, द्रव, ठोस और गैस। तो इन्होंने एक नई अवस्था खोज की है, वो कौन सी है अभी मैं बताता हूँ। पहला क्वेश्चन ये पूछा जा रहा है, ये इन्होंने, ये जो वैज्ञानिक ये किस विश्वविद्यालय के हैं? तो ये हैं एडिनबर्ग विश्वविद्यालय के, जो कि स्कॉटलैंड का एक विश्वविद्यालय। अब ये है पूरी डिटेल। ये क्वेश्चन क्या है कि स्कॉटलैंड के एडिनबर्ग विश्वविद्यालय के वैज्ञानिकों ने एक शक्तिशाली कंप्यूटर जिसका नाम है सिमुलेशन, तो सिमुलेशन के द्वारा पदार्थ की नई अवस्था खोज की है जिसका नाम रखा है चेन मेल्टेड स्टेट। तो ये भी आपको नाम याद रखना है, जो इन्होंने नई पदार्थ की अवस्था खोजी है उसका नाम है चेन मेल्टेड स्टेट, स्टेट। और ये है इसके बारे में पूरी जानकारी। जो एडिनबर्ग विश्वविद्यालय ये पड़ता है स्कॉटलैंड में, और मैं बता चुका था, कल ही बताया था कि जो स्कॉटलैंड है ये यूनाइटेड किंगडम के अंतर्गत आता है। यूनाइटेड किंगडम जो है यानी कि यूके जो है ये चार देशों को मिला के कहा जाता है। कौन कौन से देश? इंग्लैंड जिसकी राजधानी है यूनाइट लंदन, स्कॉटलैंड जिसकी राजधानी है एडिनबर्ग, वेल्स जिसकी राजधानी कार्डिफ है, और नॉर्दर्न आयरलैंड जिसकी राजधानी है बेलफास्ट। इसके अलावा जो रिपब्लिक ऑफ आयरलैंड है ये अलग स्वतंत्र देश है, इसकी राजधानी है डबलिन। अब मैं आपको बताता हूँ दो तीन क्वेश्चन जो कि आपको याद रखना। जो यूनाइटेड किंगडम है इसकी राजधानी है लंदन, और लंदन ने अभी अभी एक नया इनिशिएटिव चलाया जिसका नाम है two twenty four into seven pollution charge zone. इसका मतलब क्या है, अगर इस जोन के तहत कोई अपना व्हीकल निकालता है या ले जाता है तो जो वहाँ के एमिशन रूल हैं उनको नहीं फॉलो करता तो उसको फाइनेंशियली चार्ज किया जाएगा। ये है twenty four into seven pollution charge zone और ये ऐसा करने वाला दुनिया का सबसे पहला शहर जो बना है वो है लंदन। इसके अलावा लंदन की एक मैगजीन है जिसका नाम है विजडन मैगजीन, जो कि क्रिकेट की मैगजीन है। विजडन मैगजीन ने 2019 का जो Wisden cricketer of the year का खिताब दिया है वो दिया है भारत के क्रिकेटर विराट कोहली को पुरुषों में और महिलाओं में दिया है भारत की क्रिकेटर स्मृति मंधाना को। तो इतने क्वेश्चन आपको यहाँ से याद रखना है। इसके अलावा एक क्वेश्चन और, 2019 का जो क्रिकेट का विश्व कप खेला जाएगा वो खेला जाएगा वेल्स में। ये भी क्वेश्चन आपको याद रखना है। 2019 का जो क्रिकेट का विश्व कप खेला जाएगा वो खेला जाएगा यूनाइटेड किंगडम के वेल्स में। तो इसके अलावा हाँ एक क्वेश्चन और, 2022 का जो कॉमनवेल्थ गेम्स खेला जाएगा वो खेला जाएगा यूनाइटेड किंगडम के बर्मिंघम शहर में। तो इतने क्वेश्चन यहाँ से बन सकते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर चार। हाल ही में एनी नौरेनी को एशिया में एनी नौरोनी को एशिया में 2019 का सर्वश्रेष्ठ एथलीट कोच नामित किया गया है। तो क्वेश्चन ये पूछा जा रहा है कि एनी नौरेनी जो हैं, ये नूरैनी, ये किस देश की हैं? तो ये हैं इंडोनेशिया देश की। इनको अभी अभी जिनका नाम है एनी नूरैनी, इनको एशियन एथलीट एसोसिएशन ने 2019 का एशिया का सबसे अच्छा एथलीट कोच घोषित किया है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो है ए इंडोनेशिया। इंडोनेशिया जो देश है ये एशिया का एक देश है। इसके अलावा इंडोनेशिया की जो राजधानी है वो है जकार्ता। जकार्ता जो शहर है, जकार्ता के अलावा एक और शहर आपको याद रखना है इंडोनेशिया का जिसका नाम है पलेमबर्ग। जकार्ता और पलेमबर्ग में 2018 के खेले गए थे एशियन गेम्स। तो ये भी क्वेश्चन आपको याद रखना है। इंडोनेशिया के शहर जकार्ता और पलेमबर्ग में 2018 के खेले गए थे एशियन गेम्स। और इंडोनेशिया के जो वर्तमान में प्रेसिडेंट हैं उनका नाम है जोको विडोडो। तो ये भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है। एक क्वेश्चन और आपको मैं बताता हूँ, जो एनी नुरैनी है ये हैं एनी नुरैनी। एक क्वेश्चन मैं आपको बताता हूँ जो कि आपको याद रखना, भारत की एक एथलीट है जिनका नाम है हिमा दास। हिमा दास जो हैं इन्होंने एशियन गेम्स में गोल्ड मेडल जीता था और ये भारत के असम राज्य से हैं। और एक क्वेश्चन और, जो हिमा दास हैं ये असम राज्य के नगांव जिला से हैं और ढींग गांव से हैं, इसीलिए हिमा दास को कहा जाता है ढींग एक्सप्रेस। और हिमा दास को जो आईओसीएल कंपनी है इन्होंने अपना एचआर बनाया है, एचआर की नौकरी दी है। इसके अलावा असम राज्य ने हिमा दास को अपने स्टेट का स्पोर्ट एम्बेसडर भी बनाया है। तो इतने क्वेश्चन आपको याद रखना है और इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो है इंडोनेशिया। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर पाँच। हाल ही में भारत ने किस शिक्षा, भारत के किस शिक्षा तकनीक स्टार्टअप ने Next billion ED tech prize 2019 जीता है। इसका हिंदी और इंग्लिश में दोनों नेम सेम है, तो आपको इसका हिंदी वर्जन नहीं ढूंढने की ज़रूरत है। Next billion ED tech prize, ED tech का मतलब होता है ऐसी कंपनी जो कि टेक्नोलॉजी यूज करती एजुकेशन के क्षेत्र में, यानी कि एजुकेशनल टेक्नोलॉजी। तो नेक्स्ट बिलियन ईडी टेक प्राइज 2019 जो दिया गया है, ये दिया गया है एक संस्था जिसका नाम है दोस्त एजुकेशन। और ये क्यों दिया गया है, तो ये है दोस्त एजुकेशन का लोगो। इन्होंने एक नया तरीका निकाला है, इनोवेटिव तरीका, जिसके तहत जो टेक्नोलॉजी का यूज करते हुए जो गांव के गरीब बच्चे हैं उनको कम सस्ते पैसा में एजुकेशन को प्रोवाइड किया जा रहा है। इसीलिए इनको दिया गया है 2019 का एडीटेक प्राइज, जिसमें इनको मिले हैं पच्चीस हज़ार डॉलर रुपये। तो इतना क्वेश्चन आपको याद रखना है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो है ए। अब मैं आपको दो चीज़ें और बताता हूँ एजुकेशन से रिलेटेड। एक गूगल कंपनी है, गूगल कंपनी ने बोलो लर्निंग ऐप लॉन्च किया है स्टूडेंट के लिए, छोटे स्टूडेंट के लिए, बच्चों के लिए। इसके अलावा जो सीबीएसई बोर्ड है, सीबीएसई बोर्ड ने एक ऐप लॉन्च किया है जिसका नाम है शिक्षावानी। तो शिक्षावानी जो ऐप है सीबीएसई द्वारा लॉन्च किया गया है। बोलो लर्निंग ऐप जो है गूगल कंपनी द्वारा लॉन्च किया है। इसके अलावा दो नाम आपको याद रखना है, ग्लोबल टीचर प्राइज फॉर 2019 जो दिया गया, यह दिया गया पीटर तबाइची को, और ये केन्या देश के हैं। केन्या देश की राजधानी नैरोबी है और केन्या अफ्रीका का देश है। तो इनका नाम आपको याद रखना, पीटर तबाइची, जिनको दिया गया 2019 का ग्लोबल टीचर अवार्ड। इसके अलावा एक नाम और आपको याद रखना, एजुकेशन अवार्ड 2019, जो एजुकेशन अवार्ड 2019 है ये दिया गया भारत के जो सुपर थर्टी कोचिंग के फाउंडर हैं बिहार के आनंद कुमार। तो आनंद कुमार को दिया गया था एजुकेशन अवार्ड 2019 और ग्लोबल टीचर अवार्ड जो दिया गया ये दिया गया पीटर तबाइचे को। तो दो न्यूज आपको यहाँ से याद रखनी है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर छः। हाँ, एक क्वेश्चन और, अभी अभी एन आई आर एफ यानी कि national institution for ranking framework की रैंकिंग आई थी। इसके अनुसार भारत का जो सबसे अच्छा कॉलेज है वो है आईआईटी मद्रास। तो ये रैंक भी आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर छः। हाल ही में विश्व जल शिखर सम्मेलन 2019 में भारत के किस प्रोग्राम को public water agency of the year का खिताब मिला? तो ये दिया गया है नमामि गंगे कार्यक्रम को। नमामि गंगे जो कार्यक्रम है इसका उद्देश्य जो गंगा के, ये है नमामि गंगे का लोगो। इसका मतलब ये है कि जो गंगा नदी है इसके किनारे के जो रीजन है उसको सा, साफ बनाए रखना और गंगा का जो पानी है उसको संरक्षित बनाए रखना। इसीलिए नमामि गंगे को जो विश्व जल शिखर सम्मेलन हुआ ये हुआ लंदन में, तो यहाँ पे इसको दिया गया public water agency of the year का अवार्ड। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो है ए। अगर आप इस साल यानी कि 2019 का जो कुंभ का मेला हुआ था प्रयागराज उत्तर प्रदेश में, अगर आप वहां गए होंगे तो आपको देखा होगा पूरे मेला में इस नमामि गंगे के आपको बैनर लगे हुए मिले होंगे।
तो ये कहाँ की बात मैं बता रहा हूँ, उत्तर प्रदेश की। तो उत्तर प्रदेश से एक बात आ गई याद हमको, उत्तर प्रदेश ने सरकार ने एक मिलती जुलती से गंगा के लिए योजना चलाई थी जिसका नाम था गंगा हरितिमे योजना। तो जो गंगा हरितिमे योजना ये चलाई गई थी उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा। इसके अलावा उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा प्रकाश है तो विकास है योजना चलाई गई है। और एक और योजना चलाई गई उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा जिसका नाम है वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट योजना। तो एक जिला एक उत्पाद जो योजना है ये चलाई गई उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा। और इससे मिलता जुलता नाम है एक परिवार एक नौकरी, यानी कि वन फैमिली वन जॉब जो परियोजना है ये चलाई गई है सिक्किम सरकार द्वारा। तो ये दो क्वेश्चन आपको याद रखने हैं और इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो है ए। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर सात। हाल ही में विश्व जनगणना रिपोर्ट 2019 के अनुसार भारत की जनगणना 2010 से 2019 के बीच कितने प्रतिशत वार्षिक औसत की वृद्धि से बढ़ी है? तो ये बढ़ी बढ़ी है 1.2 परसेंट की वृद्धि से। अब क्वेश्चन यहाँ ये है कि जो विश्व जनगणना रिपोर्ट है ये किसके द्वारा तैयार की जाती है? तो जो विश्व जनगणना रिपोर्ट है ये तैयार की जाती है यूनाइटेड नेशंस पॉपुलेशन फंड द्वारा, जिसको शॉर्ट में बोला जाता है यूनाइटेड UNPFA, और इसका मुख्यालय है न्यूयॉर्क अमेरिका, और इसको हिंदी में बोला जाता है संयुक्त राष्ट्र जन जनसंख्या कोष, संयुक्त राष्ट्र जनसंख्या कोष। इसके अनुसार भारत की जो 2019 में जनसंख्या है वो है 1.36 बिलियन और चीन की जो जनसंख्या है 2019 में वो है 1.42 बिलियन। और भारत की जो वार्षिक ग्रोथ रेट है पॉपुलेशन की वो है 1.2 परसेंट। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है 1.2। भारत की जो राष्ट्रीय जनगणना होती है वो होती है प्रतिवर्ष 10 वर्ष के अंतराल पे। इससे पहले हुई थी, जो पिछली जनगणना हुई थी वो हुई थी 2011 में, अब जो होगी वो होगी 2021 में। और 2011 जनगणना के अनुसार भारत की जो दस की वृद्धि है वो है 17.5। तो ये क्वेश्चन बहुत बार पूछा जा चुका है कि जनगणना 2011 के अनुसार भारत की जो दस की वृद्धि दर यानी कि 2001 से लेकर 2011 के बीच जो वृद्धि हुई है 10 साल में वो कितनी है, तो वो है 17.5 प्रतिशत। अब जो जनगणना होगी भारत में वो होगी 2021 में। तो इतने फैक्ट आपको यहाँ से याद रखना है। इस क्वेश्चन का सही आंसर जो है वो है ए। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर आठ। हाल ही में के एम मणि का निधन हो गया, ये कौन थे? तो एक मैं बात आपको बता दूं, जो निधन होते हैं ये आते हैं क्वेश्चन ऑबिचुअरी के अंतर्गत। दो क्वेश्चन, एक ऑबिचुअरी और एक होता पैक्ट, जो समझौता वाले क्वेश्चन होते हैं कि किस कंपनी ने किस कंपनी के साथ समझौता किया या किस देश ने, भारत ने किस देश के साथ समझौता किया। तो ये क्वेश्चन एग्जाम में बहुत कम ही पूछे जाते हैं, क्योंकि हर दिन दो तीन ना कोई ना कोई समझौता होता है कि कोई कंपनी करता है या कोई देश भारत के साथ करता है। तो अगर हम तीस दिन को लेके चले, दो भी होते हैं डेली, तो साठ क्वेश्चन बन गए। अगर तीन महीने का आप Current Affairs क्वेश्चन तैयार करते हैं तो तीन सौ तो यही क्वेश्चन बन गए। तो एग्जाम में अभी चोरी और जो पैक्ट वाले क्वेश्चन होते हैं, समझौता वाले, बहुत ही कम पूछे जाते हैं, रेयर क्वेश्चन पूछे जाते हैं और वही क्वेश्चन पूछे जाते हैं बहुत ज़्यादा जो फेमस होते हैं। तो इसलिए मैं इन सभी क्वेश्चनों को बहुत ही कम कवर करता हूँ और आपको मैं भी बताता हूँ इन क्वेश्चनों को बहुत कम तैयार कीजिए। उन्हीं क्वेश्चनों को आप अबिचुअरी या फिर जो पैक्ट वाले हैं बहुत उन्हीं क्वेश्चनों को तैयार कीजिए जो बहुत ज़्यादा हाईलाइटेड क्वेश्चन होते हैं। तो यहाँ पे मैंने कवर किया के एम मणि को। क्यों कवर किया है? क्योंकि ये केरल से हैं और ये कांग्रेस के नेता हैं। ये लगातार तेरह बार कांग्रेस से विधायक रह चुके हैं, तो ये बहुत बड़ी न्यूज़ है, इसीलिए मैं इनको यहाँ पे कवर किया है। तो के एम मणि जो हैं ये हैं राजनेता और केरल राज्य से हैं। ये लगातार तेरह बार केरल से विधानसभा के चुनाव जीते हैं। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो है सी, राजनेता। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर नौ। हाल ही में इमामी कंपनी ने अपनी जो उनकी दूसरी कंपनी है, ब्रांड है, जिसका नाम है नवरत्न कूल ब्रांड। तो नवरत्न कूल जो तेल है, इन्होंने इसके लिए जो नए ब्रांड एम्बेसडर बनाया है उनका क्या नाम है? तो नवरत्न कूल ने कंपनी ने अपना जो नया ब्रांड एम्बेसडर बनाया है उनका नाम है वरुण धवन। इसके अलावा अभी रिसेंट में दो तीन और ब्रांड एम्बेसडर बने हैं जिनका नाम आपको याद रखना है। यूनाइटेड नेशन डेवलपमेंट प्रोग्राम जिसको बोला जाता है शॉर्ट में यूएनडीपी, यूएनडीपी ने अपना गुडविल एम्बेसडर बनाया है पद्मा लक्ष्मी को। इलेक्शन गुडविल, इलेक्शन कमिश्नर ने अपना गुडविल एम्बेसडर बनाया है भारत की पहली ट्रांसजेंडर महिला गौरी सामंत को। और जो फ़ोन पे कंपनी है इन्होंने अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया है आमिर खान को। इसके अलावा आमिर खान एक और कंपनी जिसका नाम है वीवो, वीवो जो कि आईपीएल का इस साल स्पॉन्सरशिप कर रही है, इसके भी आमिर खान ब्रांड एम्बेसडर हैं। इसके अलावा एक क्वेश्चन और पूछा जाता है, जीएसटी के जो ब्रांड एम्बेसडर हैं वो हैं अमिताभ बच्चन। इसके अलावा सिक्किम राज्य के जो ब्रांड एम्बेसडर हैं उनका नाम है ए आर रहमान। तो इतने क्वेश्चन आपको याद रखना है। हाँ, एक क्वेश्चन और, जो बॉक्सर मैरी कॉम है, मैरी कॉम इस समय दो कंपनियों की वर्तमान में ब्रांड एम्बेसडर हैं जो सबसे ज़्यादा न्यूज में है। पहला वीएसएनएल कंपनी और एक कंपनी है पूमा जो कि स्पोर्ट्स शूज बनाती। तो पूमा और बीएसएनएल कंपनी, इन दोनों ने बॉक्सर मैरी कॉम को अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया है। अगला क्वेश्चन और इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन यह है कि हाल ही में चुनाव आयोग ने किस लोकसभा के लिए एम थ्री ईवीएम मशीन का उपयोग करने का निर्णय किया है? तो ये किया है निजामाबाद चुनाव क्षेत्र के लिए। ऐसा क्यों, इसका रीजन है जो एम थ्री ईवीएम मशीन है इसका मतलब है ईवीएम मशीन का थर्ड जनरेशन। ऐसा क्यों? क्योंकि जो ईवीएम मशीन होती है इस पे जो टोटल सिंबल होते हैं, चुनाव निशान होते हैं, यानी कि एक समय में केवल 64 कैंडिडेट का डेटा स्टोर हो सकता है। लेकिन जो निजामाबाद चुनाव क्षेत्र है यानी कि कंस्टिट्यूंसी है, यहाँ पे इस साल टोटल जो कैंडिडेट खड़े हुए हैं वो खड़े हुए हैं 150।
जिसमें से यहाँ के 178 किसान किसानों ने चुनाव लड़ रहे हैं, क्योंकि जो 178 किसान हैं सरकार की नीतियों से परेशान हो गए हैं या उनसे दुख हैं, दुखद हैं, नाराज हैं, नाराज़ हैं, इसीलिए यहाँ के 178 किसान भी चुनाव लड़ रहे हैं। तो टोटल कैंडिडेट हो गए अठहत्तर, एक सौ अठहत्तर प्लस वहाँ के जो नेता हैं, टोटल 185 लोग निजामाबाद से चुनाव लड़ रहे हैं। तो जो चुनाव आयोग था इसके सामने एक बड़ी समस्या थी, क्योंकि जो ईवीएम मशीन है इसमें सिर्फ 64 ही कैंडिडेट का डेटा स्टोर हो सकता है। तो इन्होंने एक नई मशीन बनाई है जिसका नाम दिया है जो है एम थ्री ईवीएम मशीन, यानी कि ईवीएम मशीन का थर्ड जनरेशन। इसमें जो टोटल कैंडिडेट का डेटा स्टोर हो सकता है वो हो सकता है तीन सौ चौरासी कैंडिडेट का। इसलिए और ये जो प्रयोग की जाएगी वो ये की जाएगी निजामाबाद चुनाव क्षेत्र में। तो एम थ्री ईवीएम मशीन जो है ये यूज किया जाएगा निजामाबाद में। तो आपको शायद कारण पता चल गया होगा कि M three EVM machine Nizamabad में क्यों प्रयोग की जा रही है, क्योंकि इसमें सिर्फ चौंसठ ही कैंडिडेट का डेटा स्टोर हो सकता है। इसके अलावा एक चीज़ और आपको चुनाव से याद रखना है, अभी अभी यानी कि 11 अप्रैल को जो सत्रहवीं लोकसभा है इसका चुनाव चरण, पहले चरण का चुनाव चालू हो गया है। इसमें एक नया चीज़ इस समय इस समय बहुत ज़्यादा न्यूज में है जिसका नाम है वीवीपैट। वीवीपैट का फुल फॉर्म है voter verifiable paper audit trail, और ये फुल फ्लेजेड में 2019 यानी कि इस साल से शुरू किया गया। ये क्या है, जैसे आप जब ये है ईवीएम मशीन, ईवीएम मशीन में वोट कास्ट करेंगे तो कुछ सेकंड के लिए जिस पार्टी को आप चुना देंगे उस पार्टी का सिंबल एक कागज़ पे बन के आ जाएगा और वो ऑटोमेटिकली कुछ सेकंड बाद एक डिब्बे में गिर जाएगा। यानी कि आप जो चुना वोट दे रहे हैं वो ऑडिट कर सकते हैं कि हम उसी जिसको दबाए हैं उसी को वोट गया है, कहीं दूसरे पार्टी को तो वोट नहीं किया गया है। यानी कि आप जो वोट दे रहे हैं वो वेरीफाई कर सकते हैं कि वो पार्ट किस पार्टी को गया, जिसको मैं दिया हूँ उसी को, कहीं दूसरे को तो नहीं गया है। इसीलिए एक नया ऑप्शन लाया गया जिसका नाम है VVPAT, voter verifiable paper audit trail. ये है इसका पूरा मतलब। तो ये आपको इसका फुल फॉर्म आपको याद रखना है, ये क्वेश्चन में पूछा जा सकता है। एक क्वेश्चन और आपको याद रखना है, जो चुनाव के समय अंगूठे पे यानी कि उंगली पे जो ये इंक लगा दिया जाता है, तो क्वेश्चन ये पूछा जाता है ये इंक किस चीज़ की बनी होती है। तो ये जो इंक है ये बनी होती है सिल्वर नाइट्रेट की। अब क्वेश्चन ये है कि सिल्वर नाइट्रेट की ही क्यों और ये क्यों नहीं मिटती है। तो जो सिल्वर नाइट्रेट होता है ये जो हमारे शरीर में नमक होता है उससे क्रिया करके बना लेता है सिल्वर क्लोराइड, और सिल्वर क्लोराइड जो है वो जल में नहीं घुलता, यानी कि जल में घुलनशील नहीं है। इसीलिए जब सिल्वर नाइट्रेट नमक से क्रिया करके सिल्वर क्लोराइड बना देता है तो ये अगले बहत्तर घंटे तक आप मिटा नहीं सकते, इसीलिए ये यूज किया जाता है इंक। अब दूसरा क्वेश्चन है कि ये इंक क्यों यूज किया जाता है। जब चुनाव आय-, चुनाव आयोग है इसको उन्नीस में लगा था कि चुनाव में बहुत से फर्जी वोट पड़ रहे हैं, तो एक आदमी को एक ही वोट डालने के लिए ये ऐसा सिस्टम बनाया गया था कि अगर एक आदमी एक बार वोट कास्ट करता है तो उसके अंगूठे पे ऐसा इंक लगा दिया जाएगा जिसका जो है करीब करीब बहत्तर घंटे नहीं मिट मिटेगा, इसीलिए अब दोबारा अगर आएगा तो पकड़ा जाएगा। तो इसका शुरुआत हुआ था उन्नीस सौ बासठ में और ये बना होता सिल्वर नाइट्रेट का। और एक क्वेश्चन और पूछा जाता है कि इसको बनाता कौन है, तो जो ये इंक है अमिट इंक इसको बोला जाता है हिंदी में, ये भारत में सिर्फ एक ही कंपनी बनाती है जिसका नाम है Mysore paint and varnish limited. और ये क्वेश्चन जो है करीब करीब एसएससी में हर साल पूछा जाता है कि जो चुनाव में यूज होने वाली अमिट इंक है, इनडेलिजेबल इंक है, वो कौन सी कंपनी बनाती है, तो वो बनाती है Mysore paint and varnish company. और ये सिर्फ भारत में अकेली कंपनी है। यहाँ पे लिखा है मैंने कि it is the only company in India authorise to produce indelible ink used in election. और ये सिर्फ एक ही कंपनी है और इसका सिर्फ और सिर्फ पर्पज केवल चुनाव के लिए ही बनाना है। तो ये इतना क्वेश्चन आपको याद रखना है, इस कंपनी का क्या नाम है और इस जो इंक है इसमें कौन सा पदार्थ यूज किया जाता है, कौन सा एलिमेंट यूज किया जाता है। तो इतने क्वेश्चन यहाँ से बन सकते हैं। तो इस सवाल को आज आज के वीडियो को यहीं पे हम समाप्त करते हैं। अब आपके लिए क्वेश्चन क्वेश्चन ये है कि हाल ही में विश्व होम्योपैथी दिवस कब मनाया गया? तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है आपको नीचे कमेंट बॉक्स में देना होगा। तो उम्मीद करते हैं कि आज के वीडियो में कुछ आपको नया सीखने को मिला होगा और आपको वीडियो अगर पसंद आया तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और आपके जितने भी दोस्त हैं उनके साथ शेयर कर दीजिए। शायद आपको कल वीडियो नहीं पसंद आया था, जो भी हो, कल हमारे जो व्यूज़ थे सिर्फ और सिर्फ दो ही हज़ार आए थे, उससे पहले जो व्यूज़ आए थे वो चार हज़ार आ रहे थे। तो आप हमारा सहयोग जरूर कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, जिससे हमारा मोटिवेशन जो लेवल है बना रहे और मैं कंटिन्यूस वीडियो लाता रहूँगा। So finally thanks for watching and good luck for your exam.